दूसाइटी इंडिया लेकिन इन सब के बीच तेजस्वी ने कहा कि बिहार की पिक्चर अभी बागी है बिहार में 24 घंटे के अंदर गटवंदन टूटा सरकार पलट गई बिहार के पूरे पॉलिटिकल एपिसोड में इस वक्त दो नेताओं की सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है एक है बिहार के नौवी बार मुख्यमंत्री बने नितीश कुमार उम्र 72 वार्ष और दूसरे हैं बिहार के अब पूर्व डिप्टिसीम तेजस्वी यादव उम्र 34 वार्ष उम्र अनुभव और राजनीतिक समझ के तौर पर नितीश कुमार हर तरह से हावी कहे जाएंगे लेकिन जेडियू और जेडी गटबंदन वाली सरकार गिरने के बाद तेजस्वी का रियक्शन देखने वाला है एक जमाने में नितीश को पलटू चाचा कहने वाले तेजस्वी इस बार भी बोले लेकिन तेवर कुछ अलग हैं वो परिपक वो दिखना चाहते हैं जेडियू को सबक सिखाने का इरादा है पूरी इज़त और सम्मान के साथ नितीश को चैलेंज कर रहे हैं उनकी एक एक बात को बहुत गौड से समझ गिएगा तेजस्वी ने 45 विधायकों का जिक्र करके साफ साफ इशारा किया है कि उनकी नजर जेडियू पर है वो खेला होने की बात तो कह रहे हैं साथ में बिहार में दो लाग से ज्यादा नौकरियां देना भी गिनवा रहे हैं साफ है कि बिहार के मुख्यमंत्री को वो बता रहे हैं कि जिस गठबंदन को छोड़कर वो बीजेपी के साथ गए हैं उसी गठबंदन के जरिये बिहार में सुशासन का दौड जारी था आप देखिए तेजस्वी की बात का जवाब नितीश ने किस तरह दिया पहले भी थे आप बीच में कहीं कहें और फिर दर हमारी पार्टी के लोगों को ये लग रहा था कोई शक नहीं है कि तेजस्वी यादव और नितीश कुमार के बीच इस वक्त बिजली कड़क रही है नितीश और तेजस्वी के बीच में सुशासन की बात हो रही है तेजस्वी खेला की बात कर रहे हैं साथ में जेडियू के खत्म होने की भी भविश्य वानी कर रहे है जो भी बाते ये कह रहे हैं इनको खुद भी नहीं पता हाला कि हम कोई व्यक्तिगा टिपनी नहीं करना चाहते हैं और हम इतना अपने लोगों को आश्वस करते हैं कि ना हम में गुस्ता है ना हम में नाराजगी है हम बड़े सयम रूप से हम लोगों ने गटबंदन धर्म का पालन किया है और उसी हिसाब से हम लोग आगे जनता के बीच अपनी बातों को रखेंगे लेकिन एक बात इस पस्टूप से मैं कहा देना चाहता हूँ कि अभी खेल शुरू हुई है अभी खेल बाकी है और मैं जो कहता हूँ वो करता हूँ और आप लिख के ले लिजे जनता दल यूनाइटेड जो पार्टी है दो हजार चौबिस में ही खत्म हो जाएगी तेजस्वी ने तो यह तक कह दिया है कि पिक्चर अभी बाकी है और अब नितीश और तेजस्वी की टकर के बीच में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादव ने क्या कहा वो भी देखिये अखलेश यादव ने ट्वीट किया है कि जो लीडर प्रधान मंतरी बनने की तरफ बढ़ रहा है उसे बीजेपी ने मुख्य मंतरी के पत्तक सीमित कर दिया उन्होंने इसे बिहार की जनता का अपमान बताया है अखलेश यादव का ट्वीट हो या पिर तेजस्वी यादव की तलकी भरी बाते इसका जवाब बीजेपी ने दिया है आज भारते जनता पाटी ने विधायक दल के नेता सिर्मा सब्राट चोधरी को चुना और विजेश इना जी को उपनेता की रूप में चुना सम मिलकर अच्छी सरकार चलाएंगे इस कुंहरते तेजसी ने विधायक दलने की में थक्नावाब बचा है लोग समा चुनाव से पहले बिहार की पोलिटिक्स ने ऐसी कर्वट ली है कि आजजेडी और कॉंगरेस बहुत ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं तेजस्वी खेला होने की बात कर रहे हैं हैरत की बात ये है कि बिहार में आरजेटी के गड़बंदन साथी कॉंग्रेस के नेता के बयान बहुत तलखी वाले आए हैं और उसमें वो परिपक्वता नहीं है जो तेजस्वी यदव की बातों में नजर आई निदिश कुमार जी ने इसलिफा दिया है उसमें कोई आश्चरिय की बात नहीं है क्यूंकि निदिश कुमार जी एक बड़े अनुभवी राजनीतिक बिखती है कई साल वो मुख्य मंत्री रह चुके हैं केंदर में मंत्री रह चुके हैं पर वो बार बार अपना राजनीतिक रंग बदलने में वो गिर्गिटों का अच्छा मुखाबला देते हैं कॉँख्य टक्कर देते हैं गिर्गिटों का कॉंग्रेस इस वक्त वाकिए बहुत परिशान है क्योंकि पश्य मंगाल से लेकर बिहार और उत्रप्रदेश तक उसकी हालत बहुत खस्ता है और अब तीनों जगहों पर जो गटबंदन का खुआप देखा था वो दो राज्यों में खटाई में पड़ गया है और तीसरे में भी हालत पस्त है पश्य मंगाल में लोकसबा की 42 सीट 2019 के चुनाव में कांगरेस ने सिर्फ दो सीटे जीती थी बहार में लोकसबा की 40 सीटे हैं 2019 के चुनाव में कांगरेस को सिर्फ एक सीट मिली थी उत्तरप्रदेश में लोकसबा की 80 सीटे हैं 2019 के चुनाव में कॉंग्रेस ने सिर्फ एक सीट जीती थी यही वचा है कि पक्षिम बंगाल से लेकर बिहार और उत्रपरदेश तक जितना कॉंग्रेस अपनी हालत से वाकिफ है उससे ज्यादा उसके सहयोगी दल उसकी ताकत और कमजोरियां समझते है नितीश तो हट ही चुके हैं पक्षिम बंगाल में ममता बनर जी के साथ पंजाम में आम आदमी पार्टी ने भी कॉंग्रेस को ये बता दिया है कि वो उसके बिना चुनाव लडने को तयार है ऐसे में सवाल है कि जब राहूल गांधी बिहार से आगे बढ़कर उत्तर परदेश पहुंचेंगे तो अकलेश यादव उनका खुली बाहों से स्वागत करेंगे या कॉंग्रेस की रहा में और काटे बिछने अभी बाकी हैं कर दो अब बाकी है